Hello dear student, question number ten हमें सॉल्व करना है। क्वेश्चन नंबर टेन जो है quadratic equation लास्ट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन बहुत ईजी एक्टिविटी बेस है। ये क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में आपको थ्री मार्क में आ सकता है एक्टिविटी बेस में। सेम ऐसा ही एक्टिविटी रहेगा और यहाँ पे आपको फिल इन द ब्लैंक्स दिया रहेगा। मीन्स वर्ड ये क्या एक्टिविटी पार्ट इसको हम लोग करें, बहुत ईजी है, इजीली हम लोग कर सकते हैं। यहाँ पे क्या दिया है, from the given trapezium A B C D. तो ट्रेपेजियम का मीनिंग क्या होता है पहले वो हम समझेंगे। ट्रेपेजियम मीन्स व्हाट, इसके फोर साइड होते हैं और इसका एक साइड क्या होगा, ऐसा पैरेलल होगा और ये साइड क्या होगा, नॉन पैरेलल होगा। एक साइड पैरेलल होगा और एक साइड क्या होगा, नॉन पैरेलल होगा, तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, ट्रेपेजियम बोलेंगे। नाम क्या बोला है, ए बी सी डी, जो कि यहाँ फिगर में ऑलरेडी मेंशन किया हुआ है। एंड ये अगर साइड, अगर ये साइड सेम होता है तो इसे हम लोग बोलेंगे आइसोसेलेस ट्रेपेजियम। क्या बोलेंगे, आइसोसेलेस ट्रेपेजियम। यहाँ पे क्या दिया, ट्रेपेजियम है और in this trapezium A B और सी डी ये दोनों क्या पैरेलल है, इसको पैरेलल साइन बोलते हैं। If its area is thirty three centimetre, इसका जो एरिया है, एरिया मीन्स what, जो ये पूरा इनसाइड का पोर्शन कवर कर रहा है, that is called area of the trapezium is thirty three. Find the length of its four side. तो इसके चारों साइड का लेंथ फाइंड आउट करने का है। तो यहाँ पे ए बी है, ये फाइंड आउट करना है, सी डी फाइंड आउट करना है, बी सी फाइंड आउट किया तो आपको ए डी मिल जाएगा। Why? Because A D and B C ये जो सिंबल बता रहे हैं ये क्या बताता है कि दोनों साइड क्या है, सेम है। तो हमें क्या करना है, fill the box to get the solution. हमें इसके सारे साइड भी पता करने का है और ये जो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक में बना हुआ है इसे हमें सॉल्व भी करना है। तो इसका सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे क्या दिया है, quadrilateral, this box is called as a quadrilateral, और जो ऐसा रहता है इसको हम लोग ट्रायंगल बोलते हैं, और ऐसा फोर साइड रहेगा इसको हम लोग बोलेंगे quadrilateral. So quadrilateral A B C D is a trapezium, A B parallel to C D. तो यहाँ पे ए बी और सी डी क्या है, पैरेलल है। ट्रेपेजियम का एरिया का फॉर्मूला कहते हैं, area of trapezium equal to half into sum of parallel side. So A B plus D C into height, height यहाँ पे क्या है, ए एम, तो यहाँ पे इस फिल इन the A M आएगा। तो ये क्या हो गया, एरिया ऑफ ट्रेपेजियम फार्मूला हो गया। अब सारी वैल्यू हमको पुट करना है। ए बी सी डी का एरिया कितना, थर्टी थ्री। देखिए आपको यहाँ पे क्वेश्चन मेंशन किया हुआ है कि इस एरिया is thirty three, it's मतलब trapezium which is equal to half in bracket A B के वैल्यू कितना है, देखो एक्स है, प्लस डी सी जो है ये पूरा लेंथ है जो कि टू एक्स प्लस वन है, यहाँ पे लिख दें into A M. A M का वैल्यू यहाँ पे हमें दिया कितना, एक्स माइनस फोर, तो यहाँ पे क्या है x minus four, bracket, bracket क्यों, क्योंकि यहाँ पे मल्टीप्लाई है। तो यहाँ पे ये टू क्या डिवीजन में यहाँ पे लेंगे तो मल्टीप्लाई हो जाएगा। सो थर्टी थ्री का टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, ट्वेंटी सिक्सटी सिक्स। अभी देखो एक्स प्लस एक्स क्या हो जाए, एक्स प्लस टू एक्स क्या होगा, three x plus one into, अभी ये जो है ये हम लोग एज it is यहाँ पे लिखेंगे आफ्टर दिस वहां पे देखिए क्या दिया, three x square plus bracket minus bracket equal to zero, means what. अभी जो यहाँ पे जो एक्सप्रेशन, इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करेंगे तो हमें मालूम पड़ेगा कि यहाँ पे आने क्या वाला है। तो जो यहाँ पे नीचे दिया, पहले मैं यहाँ पे रफ पार्ट यहाँ पे कर रहा हूँ ताकि आपको इजीली समझे ये सॉल्यूशन। तो यहाँ पे जो लिखा उसको यहाँ लिख रहा हूँ, sixty six equal to three x plus one in one bracket, other bracket हमें क्या एक्स माइनस फोर है। इसको हम सॉल्व करते हैं तो सिक्सटी सिक्स इक्वल टू जो यहाँ पे थ्री है इसका मल्टीप्लाई एक्स के साथ होगा, देन थ्री एक्स का मल्टीप्लाई फोर के साथ होगा। तो थ्री एक्स इंटू एक्स क्या हो जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे इसका फिर माइनस फोर के साथ होगा तो प्लस और माइनस का मल्टीप्लाई होगा तो माइनस थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो ये क्या होगा ट्वेल्व एक्स, वन का मल्टीप्लाई इससे होगा तो सेम यही आएगा, तो वन का एक्स से करेंगे एक्स आएगा माइनस फोर। इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो sixty six equal to three x square minus twelve में से वन जाए तो क्या आएगा इलेवन एक्स माइनस फोर। अभी क्या करते हैं हम लोग, जो सिक्सटी सिक्स है उसको इस तरफ लेंगे तो क्या हो जाएगा zero equal to three x square minus eleven x minus four, sixty six को यहाँ लेंगे तो ये क्या माइनस सिक्सटी सिक्स। अभी जीरो को राइट हैंड साइड में लिख देते हैं और ये क्वान्टिटी लेफ्ट हैंड साइड में लिखता हूँ सिंप्लीफाई करके, तो three x square minus eleven x minus four minus sixty six क्या होगा माइनस सेवेंटी। तो यहाँ देखिए थ्री एक्स स्क्वायर ऑलरेडी लिखा हुआ है, यहाँ पे प्लस लिखा हुआ है और यहाँ पे हमें क्या है माइनस इलेवन, तो माइनस इलेवन एक्स को हम लोग ब्रैकेट में लिखेंगे माइनस सेवेंटी, तो माइनस ऑलरेडी तो सेवेंटी यहाँ पे आ जाएगा। अब यहाँ पे क्या भरना है इसके लिए आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा। अगर मैं इसको आगे फर्दर सॉल्व करूँ, ये जो चीज़ है इसको अगर मैं सॉल्व करूँ तो आगे हमें क्या मिलेगा, यहाँ पे माइनस सेवेंटी हमें क्या करना पड़ेगा, फैक्टर करना पड़ेगा। इसके आगे हमें क्या करना फैक्टर, तो यहाँ फर्स्ट टर्म क्या थ्री और ये क्या सेवेंटी, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा माइनस टू वन जीरो। इसको दो पार्ट में सेपरेट करने के इलेवन आना चाहिए, तो आपको मालूम है ट्वेंटी वन टेन जा कितना होता है टू ट्वेंटी, और इसमें इसको सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपको माइनस इलेवन चाहिए, तो इसके लिए ट्वेंटी वन पे क्या आएगा निगेटिव साइन। तो यहाँ पे क्या आएगा three x square minus twenty one x plus ten x minus seventy equals to zero. तो यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे जो ये ट्वेंटी वन है और ये इलेवन है और ये ट्वेंटी सेवेंटी, ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पे फिल करना है। तो यहाँ पे क्या आएगा twenty one x ten x और ये सेवेंटी। अब यहाँ पे क्या कर रहे हैं, यहाँ पे थ्री को थ्री एक्स को कॉमन ले, थ्री एक्स कॉमन लोगे तो यहाँ एक्स बचेगा माइनस थ्री सेवन या ट्वेंटी वन होता है, सेवन यहाँ क्योंकि एक्स ऑलरेडी आउटसाइड है। जो यहाँ पे होता है वो सेम हम लोग यहाँ पे लिखते हैं, तो यहाँ पे सेवन आ गया और यहाँ पे माइनस सेवेंटी को सेवन से डिवाइड करोगे तो सेवन टेन जाता है, यहाँ पे प्लस टेन आएगा। सेम है, उसको वन ब्रैकेट में लिखा है, जो ब्रैकेट का आउटसाइड है उसको यहाँ पे लिखा हुआ है। तो ये क्वांटिटी प्रोडक्ट जीरो है, मीन्स ये टर्म भी जीरो और ये टर्म भी जीरो, ये टर्म को जीरो ऑलरेडी लिखा है। तो यहाँ पे क्या होगा x minus seven equals to zero, और three x plus ten equals to zero. तो सेवन को वहाँ पे लेके जाएँ तो एक्स इक्वल टू सेवन मिलेगा, और इसको ऑलरेडी सॉल्व किया, टेन वहाँ पे जाए तो माइनस टेन, मतलब यहाँ पे ब्रैकेट में क्या आएगा माइनस सेवन। बट लेंथ क्या होता है, निगेटिव नहीं होता, तो इसके लिए हम ये नहीं लेंगे, ये fraction form is not acceptable. तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू क्या होगी सेवन। अभी तक हमको एक्स की वैल्यू मिली है, एक्स की वैल्यू को फाइंड आउट करने के बाद हमें इसके चारों लेंथ निकालने हैं। मीन्स यहाँ पे जो भी लेंथ है सारे लेंथ को कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पे जो पहला लेंथ है वो क्या है, ए बी है। ए बी जो है सेम है एक्स है, और एक्स की वैल्यू हमें कितना मिली सेवन सेंटीमीटर। दूसरा अगर हम निकालेंगे तो यहाँ बी सी दिख रहा है, बी सी और ए बी ए डी क्या दोनों सेम है, तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं A D is same as same as B C which is equal to x minus two. तो एक्स का वैल्यू हमें क्या सेवन आया, तो सेवन माइनस टू क्या हो जाएगा फाइव सेंटीमीटर। अभी लास्ट क्या बचा D C, so D C equal to two x plus one, so two into x के प्लेस पे क्या आएगा सेवन प्लस वन, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई करें तो एक fourteen plus one which is equal to fifteen centimetre. तो यहाँ पे हम फाइनल आंसर लिखेंगे, सारे साइड पूछा है तो यहाँ पे ए बी कितना है सेवन सेंटीमीटर, बी सी कितना है five centimetre, D C fifteen centimetre and यहाँ पे ए डी हम इसको भी भूल रहे हैं, इसको भी लिखना है ए डी। ए डी जो है बी सी के इक्वल है, जो कि क्या है हमें मिला है फाइव सेंटीमीटर। तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर टेन सॉल्व हो गया। क्वेश्चन नंबर टेन के साथ साथ जो हमने quadratic चैप्टर चालू किया था, ये चैप्टर भी क्या हो गया फिनिश हो गया। अभी जो भी quadratic equation है इस चैप्टर में अगर आपको कुछ भी डाउट है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद जो मैं ज्योमेट्री का आपका चैप्टर नंबर फर्स्ट जो कि सिमिलैरिटी वो स्टार्ट करूंगा। बेसिक से एडवांस तक हम लोग सारी चीज़ें सिमिलैरिटी से रिलेटेड देखेंगे। Thanks for watching.